नेताओं का कई घटनाओं पर विवादित बयान देना कोई नई बात नहीं है। ऐसी घटनाएं अक्सर होती ही रहती हैं और ऐसी ही एक घटना एक बार फिर हुई है। बता दें कि बीते शुक्रवार को महाराष्ट्र के पुणे में भारी बारिश की वजह से एक इमारत के पास काम चल रहा था, जहां पर इमारत के पास ही 22 फीट ऊंची दीवार मजदूरों पर गिर गई, जिस वजह से हादसे में बिहार के कटिहार के रहने वाले 12 मजदूरों की जान चली गई। इसी मामले पर बिहार के अति पिछड़ा कल्याण मंत्री विनोद सिंह ने एक विवादित बयान दिया है, जिसकी वजह से सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। दरअसल विनोद सिंह ने कहा कि बिहार में रोजगार की कमी नहीं, बल्कि लोग रोजगार के लिए राज्य से बाहर शौक से जाते हैं। आगे मंत्री विनोद सिंह ने कहा कि राज्य से पहले जितना पलायन होता था अब नहीं हो रहा है। बिहार में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए की सरकार ने रोजगार के अवसर बढ़ाए हैं। यहाँ रोजगार की कमी नहीं, कुछ लोग गरीबी नहीं बल्कि शौक से भी बाहर चले जाते हैं। मंत्री ने कहा कि पुणे में जिन बिहारी मजदूरों की मौत हुई है वे बिहार में एनडीए की सरकार बनने से पहले वहां पर थे। पुणे की उस घटना के बाद बिहार में रोजगार की कमी को लेकर सवाल खड़ा हो गया है। मंत्री ने इसी को लेकर विवादित बयान दिया, जिससे सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। सूत्रों की माने तो वहीं मंत्री विनोद सिंह के विवादित बयान पर आरजेडी नेता शक्ति यादव ने पलटवार करते हुए कहा कि उनकी यानी मंत्री जी की बुद्धि कमज़ोर है, उनको दिखाई नहीं दे रहा कि बेरोजगारी का क्या आलम है। लोगों को बिहार में रोजगार मिले तो आखिर वे बाहर क्यों जाएंगे। बताते चले कि मंत्री विनोद सिंह पहले भी कई बार विवादित बयान देते आए हैं। एक बार उन्होंने कहा था कि भारत माता की जय नहीं बोलने वाले पाकिस्तान माता की संतान है क्या। हालांकि उन्होंने बाद में इसके लिए काफ़ी अफसोस जताया था। next9news bhojpuriya से पूजा की रिपोर्ट।